मैं शुरुआत आपसे कर रही हूं विजय। दक्षिण को लेकर बड़ी हुंकार भरी देश के गृह मंत्री ने और एक दावा किया कि इस बार बीजेपी सबसे बड़ी पार्टी दक्षिण के पांच राज्यों में बनकर उभरेगी। ये 400 पार जैसा चुनावी नारा है कि भाई कार्यकर्ताओं में जोश आ जाएगा, उत्साह आ जाएगा, या फिर there are there is some truth also, कुछ सच भी है इसमें?
नहीं, मुझे लगता है 400 पार जैसा ही नारा है और वो भी हकीकत जानते हैं। और अब तमिलनाडु तो निपट चुका, केरल निपट चुका, कर्नाटक निपट चुका। कर्नाटक में जो ईडीना का सर्वे बहुत बुरी हालत बता रहा है बीजेपी की वहां पर। वहां ये बताया जा रहा है कि शायद 10 सीटें भी नहीं आए। लेकिन जहां तक तेलंगाना की बात है, 17 सीटें हैं और आंध्र प्रदेश की 25 सीटें हैं, वहां पर टीडीपी के साथ समझौता किया है। इंटरेस्टिंग बात है, अभी आप मुसलमानों के आरक्षण वाला एक बाइट दिखा रही थी प्रधानमंत्री का, और टीडीपी अपने घोषणा पत्र में शामिल करती है कि वो सत्ता में आए तो 4% मुसलमानों को आरक्षण देंगे और जो माइनॉरिटी कमीशन, एक फाइनेंस कमीशन बनाया जाएगा, ईदगाह और कब्रिस्तान के लिए जमीन दी जाएगी। आप वहां समझौता कर रहे हैं, उसके साथ मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं और उत्तर भारत में आकर प्रधानमंत्री जी ये बात कह रहे हैं। और तेलंगाना का जहां तक मसला है, तेलंगाना में मुझे लगता है पिछली बार 4 सीटें जीती थी, इस बार रेवंत रेड्डी कांग्रेस जिस ढंग से चुनाव जीती है तो उस वो उस सफलता पर सवार है, वो निरंतरता बरकरार रखी हुई है। और BRS कमजोर हुए, BRS कमजोर हुई है। हालांकि केसीआर पिछले कुछ दिनों से बस में यात्रा कर रहे हैं, माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि सबसे बड़ा लूजर BRS होगी और सबसे बड़ा गेनर कांग्रेस होगी। बीजेपी मेरे हिसाब से, अब सीटों का आकलन करना तो ठीक नहीं, लेकिन पिछली बार 4 थी तो प्लस माइनस 1 हो सकता है, लेकिन इससे ज्यादा तो मुझे ज्यादा चीजें दिखती नहीं है।
विजय, विजय सिलसिलेवार तरीके से मुझे सबसे पहले कर्नाटक समझाइए। कर्नाटक हालांकि 14-14 खत्म हो गया, लेकिन कर्नाटक में बीजेपी 25 सीटों पर थी, तो अगर हम ये कह रहे हैं कि बीजेपी वहां पर लूज करेगी, बीजेपी वहां पर नुकसान में रहेगी, तो कारण क्या? प्रज्वल रेवन्ना का कारण समझूं, सरकार चली गई वो कारण समझूं, या फिर कोई और आप देख रहे हैं, एनी अदर रीजन?
नहीं, ये सारे कारण तो हैं ही जो आप बता रही हैं। और इसके अलावा ये भी है कि एक सर्वे जो ईडीगा का आया था, वो ये सर्वे बताता है कि पहली बार 1999 के बाद हुआ कि कोई एक पार्टी ने 130 से ज्यादा सीटें जीती और वोट परसेंटेज 42% से ऊपर रहा। ये कांग्रेस के पक्ष में गया। और फिर कांग्रेस ने अपनी गारंटियां पूरी की। जो सिद्धारमैया की सरकार ने जो वादा किया था कि हम सत्ता में आने पर कहें करेंगे, उसमें 2 करोड़ महिलाओं को या बस बस में ही मुफ्त यात्रा हो या पैसा देना हो 2000 रुपया, तो वो गारंटियां पूरी की। उससे
चल हो जा शुरू।
केसरिया से मन जोगी हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे, दिल झूमे देखो मतवारा हुआ रे।
हर पल मनाओ केसरी त्योहार। विमल, बोलो जुबां केसरी।
थोड़ा सा विश्वास लोगों का जमा है और बीजेपी में थोड़ा सा भीतरघात वाली बात भी रही है, ये बात भी अलग अलग राज्यों में भी देखा जा रहा है। और सर्वे तो बड़ा इंटरेस्टिंग है, वो कह रहा है नौ सीटें कांग्रेस की पक्की, सात सीटें बीजेपी की पक्की, बाकी फंसी हुई, लेकिन कांग्रेस बीस सीटें भी ले जा सकती है। तो अगर कांग्रेस बीस सीटें भी ले जा सकती है तो ये बहुत
सर, सर्वे सर्वे तो Vijay Vidrohi आप जानते हैं, सर्वेज पर तो खैर अभी मैं ये ये डिबेट केंद्रित नहीं करना चाहती।
नहीं, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि उनका विधानसभा चुनाव का सर्वे बिल्कुल सही बैठा था।
हाँ अच्छा, लेकिन मैं मैं
विधानसभा चुनाव का सर्वे बिल्कुल सटीक बैठा था, तो मैं उस हिसाब से बात कर रहा हूं। केरल की बात करें तो
ठीक है, अब मुझे विजय ये बताइए कि जो ये केरल का गणित है, ये केरल में बीजेपी शून्य पर है, जीरो पर है, फंसती है क्या कुछ सीटें यूडीएफ की
अभी आपने शशि थरूर वाली शशि थरूर वाली सीट का आपने जिक्र किया था।
जिसमें कांग्रेस शामिल है?
केरल में बीजेपी का वोट परसेंटेज ठीक ठाक बढ़ा था, पिछली बार तेरह परसेंट वोट मिला था, लेकिन सीट निकाल पाने की स्थिति में है ऐसा कहना बहुत मुश्किल है केरल के लिए।
हाँ, लेकिन राजीव चंद्रशेखर ने टफ फाइट दी शशि थरूर को पिछली बार भी।
यही कहा जा रहा है कि पिछली बार का चुनाव रिपीट हो सकता है। जी
राजीव चंद्रशेखर ने पिछली बार शशि थरूर को टफ फाइट दी।
हाँ, फाइट देना तो अलग है, शशि थरूर को भी वो फाइट देते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन बीजेपी ने थोड़ा वहां ईसाई समुदाय का भी साथ देने की कोशिश की है, लेकिन जो तमाम जो मेरे जो संपर्क सूत्रों से बात हुई है उनके हिसाब से पिछली बार जैसा चुनाव का नतीजा, जैसा पिछली बार कांग्रेस के पक्ष में एक तरफा आया था, करीब करीब वही वाली स्थिति रहने वाली है।
हाँ।
और तमिलनाडु में तो बीजेपी ने बहुत जोर लगाया, कन्याकुमारी वाली सीट हो या फिर एक और कोयम्बटूर वाली सीट हो, एक आध और सीट हो, वहां पर टफ फाइट देती हुई दिखाई दे रही है।
हम्म हम्म
हो सकता है वहां कोई खाता खुल जाए, लेकिन हाँ तमिलनाडु में हो सकता है खाता खुल जाए, लेकिन ये ये तो अमित शाह भी जानते हैं उनके नारे में कितना दम है कि वो सबसे बड़ी पार्टी बीजेपी दक्षिण भारत में हो जाएगी।
तमिलनाडु में।
अगर दक्षिण भारत में भी सबसे बड़ी पार्टी हो जाती तो मोदी जी के बयानों में ये हताशा, ये बौखलाहट और ये हिंदू मुसलमान, मंगलसूत्र, ये सारी चीजें मुझे नहीं लगता कि देखने को मिलती।
हम्म, आपको हताशा दिख रही है, वहां उत्साह इतना जबरदस्त है विजय खेमे में। लेकिन ये भी बताइए मुझे, आंध्र प्रदेश का हाल बताइए। वाईएसआरसीपी एक तरफ 22 सांसदों के साथ खड़ी है और एनडीए में जो टीडीपी है और पवन कल्याण की पार्टी है वो मात्र सिमट जाते हैं तीन सांसदों पर। तो ये एनडीए कितना मजबूत हुआ आंध्र प्रदेश में? भाई जिस समय पवन कल्याण पहली बार आकर मंच पर खड़े हुए साथ में और खड़े हुए चंद्रबाबू नायडू, तो कहा गया कि एनडीए की ताकत आंध्र प्रदेश में बढ़ी। कितनी बढ़ी इन दोनों के साथ आने से? क्योंकि बीजेपी का अपना वजूद तो वहां जीरो है।
अच्छा, थोड़ा मैं पहले लाइटर वे में कह दूं, आप मुझसे दक्षिण भारत के बारे में इसलिए तो नहीं पूछ रही क्योंकि मैं दक्षिण भारतीय जैसा लगता हूं।
<laughs> पिछली बार आप हमें राजस्थानी दिख रहे थे।
तो चलिए, आंध्र प्रदेश में तो कुल मिलाकर कहानी ये है कि जगनमोहन रेड्डी के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
हाँ।
पिछली बार 175 में से एक सौ इक्यावन विधानसभा की सीटें जीती थी, 22 लोकसभा की सीटें जीती थी, लेकिन उनका सोशल सिक्योरिटी की योजनाएं बहुत अच्छी है, बड़ी कामयाब योजनाएं किस्म की वहां पर चल रही हैं। और दूसरा, टीडीपी गठबंधन में जो शामिल है, तो टीडीपी हो गया आ, कम्मा, और ये दूसरे ये जो पवन कल्याण हो गए ये कुप्पा कप्पा और रेड्डी हो गए, तो ये तीन बड़ी जातियां हैं।
हाँ। हम्म।
कहा जाता है कि दो जातियां एक तरफ चला जाए तो उसका प्रभाव बढ़ जाता है, लेकिन ऐसा होता मुझे दिख नहीं रहा वहां पर। और कांग्रेस भी जोर लगा रही है, वाई एस शर्मिला जो वहां की उनकी बहन है जगनमोहन रेड्डी की, वो कडप्पा में खिलाफ चुनाव भी लड़ रही हैं।
हाँ, शर्मिला को ज़िम्मेदारी दे दी, प्रदेश अध्यक्ष बना दिया। हाँ, rahul gandhi पहली बार पहुंचे कि भाई मैं मैंने पूरे भारत में आज तक किसी से वादा नहीं मांगा किसी भी क्षेत्र के लिए, शर्मिला के लिए वोट मांग रहे हैं rahul gandhi.
हाँ, लेकिन बड़ा इंटरेस्टिंग है, आप ये देखिए कि जगनमोहन रेड्डी सबसे बड़ी पार्टी सीटें लूज करेंगे, लेकिन प्रधानमंत्री आपने देखा होगा जगनमोहन रेड्डी पर अटैक नहीं कर रहे, वहां पर भी उस कांग्रेस पर अटैक कर रहे हैं जिनको शायद एक परसेंट या सवा परसेंट वोट मिला था।
हम्म।
और rahul gandhi भी जगनमोहन रेड्डी पर सीधा हमला नहीं कर रहे, उनके पिता का भी उन्होंने कल परसों में बचाव किया, कोई सीबीआई का पुराना मामला था कि जिसमें उनका लेना देना नहीं था। तो मुझे लगता है कि मोदी शायद आगे की चार जून के बाद की संभावनाएं देख रहे हैं कि भाई वैसे कुछ सीटें अगर नहीं मिले तो वैसे राज्यसभा में तो साथ मिलता रहा है, इस बार लोकसभा में भी साथ मिल जाए अगर जरूरत पड़ती है तो।
हाँ। हाँ, तो ये ये चार जून के बाद की सूरत हाल सारे लोग खंगाल रहे हैं तमिलनाडु में। लेकिन आपने बड़ी महत्वपूर्ण बात कही कि पहली चीज ये कि केरल में कुछ खास होता नहीं दिख रहा है, लेकिन तमिलनाडु से सीटें आ सकती हैं, कर्नाटक में सीटें घटेंगी, और आपने आंध्र की भी बात कर दी और बाकी राज्यों की।